C.I.E.T. and C.E.R.T. दोरप्रस्तुत है कक्षा 3 की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का पहला पाठ डाल डाल पर ताल ताल पर मा आज मुझे स्कूल भेज दो ना दो दिन से घर में बैठे बैठे बोर हो गई हूँ फूनम बोली मा ने जवाब दिया तुम्हें अभी बुखार है बाहर जाकर चार पाई पर लेट जाओ चार पाई पर लेटे लेटे पूनम को नीद आ गई अचानक उसकी चेहरे पर कुछ गिरा वो हड़ड़ा कर उठी उसने अपने गाल पर हाथ लगाया उफ ये किसकी शरारत है कबूतर की या कववे की कववे की ही लगती है यहां एक पेड का चितर है जिस पर कुछ पशू पक्षी बैठी है जैसे कबूतर, कववा, गिलहरी, बंदर, कुछ तितलियां भी हैं और है मैना और चिडिया भी अब बताओ पूनम ने पेड पर कई जानवर दिखे तुम्हें चितर में पेड पर कौन-कौन से जानवर दिखाई दे रहे हैं उनके नाम लिखो यहां एक और चितर दिया हुआ है ये एक तालाब का चितर है जिसमें पूनम कुछ धो रही है किताब में जानवर शब्द का इस्तेमाल सभी तरह के जानवरों कीडे, पक्षी, स्तंधारी आदि के लिए किया गया है इस उम्र में बच्चे कीडे, मकोडे या साप और छिपकली का अधित पारीकी से वर्गी करण नहीं कर सकते आप भी पता करें कि बच्चे जानवर शब्द से क्या समझते हैं बच्चों को विबिन जानवरों की जानकारी इकटा करने के लिए प्रेरित करें हाँ तो बच्चों चित्र में बकरी, भैंसे और कच्चुआ तो दिखाई दे ही रहा है साथ में हैं दो मेंड़क और कुछ पक्ची भी जैसे अंस और कववा अब बताओ पूनम ने पेड़ पर कई जानवर देखे तुम्हें चित्र में पेड़ पर कौन-कौन से जानवर दिखाई दे रहे हैं उनके नाम लिखो तालाप पर दिखे जानवरों का अभिने करके दिखाओ कौन सा जानवर क्या हरकत करता होगा जानवरों की अलग-अलग आवाजें भी निकालो जानवरों के चलने का ढंग अलग-अलग होता है कुछ चलते हैं तो कुछ रेंगते हैं कुछ उड़ते हैं तो कुछ तैरते हैं इसके लिए कुछ पैरों की मदद लेते हैं तो कुछ पंखों की कुछ तो पूझ का सहारा भी लेते हैं तुमने भी बहुत सारे जानवर देखी होंगे उन में से कौन-कौन से जानवर उड़ते हैं कौन-कौन से जानवर रेंगते हैं कौन-कौन से जानवर चलते हैं और ये भी बताओ कि कौन-कौन से जानवर फुदकते हैं कौन-कौन से जानवर पंख वाले हैं कौन से पैर वाले हैं और कौन से जानवर पूछ वाले हैं जानवर अलग-अलग जगा रहते हैं कुछ पेड़ पर रहते हैं तो कुछ पानी में कुछ जमीन पर रहते हैं तो कुछ उसके नीचे कुछ तो हमारे घरों में भी रहते हैं यहां कुछ जानवरों के चित्र दिये गए हैं, जैसे घोडा, कुत्ता, मुर्गा, मकौडा, चील, बिल्ली, मेंधक, छिपकली, गिलेहरी, तिड्डा, हाथी, मच्छली और बतक. इन चित्रों को देखो, इन मेंसे जो जानवर तुमारे घर में नहीं रहते, उनमें रंग भरो. यहां कुछ जानवरों के अधूरे चित्र हैं, उन्हें पूरा करो और उनके नीचे उनके नाम लिखो. और अब पहेली, बताओ, मैं कौन हूँ? छत पर बैठ कर केला खाओं, इधर उधर मैं कूद लगाओं. दूसरी पहेली है, दीवारों पर जाल बनाओं, जिसमें कीडों को फसाओं. तीसरी पहेली है, जाग जाग कर रात बिताओं, दिन निकले तो मैं सो जाओं. चौथी पहेली है, टर-टर-टर की रट लगाओं, फुदक-फुदक पानी में जाओं. पाच्वी पहेली है, बारिश के बाद नजर मैं आओं, पाओं नहीं पर रेंगता जाओं. चौथी पहेली है, धीमी चाल से चलता जाओं, दौड में फिर भी जीत में पाओं. बच्चो, किसी पेड़ के नीचे कुछ देर बैठो, ध्यान से देखो, पेड़ पर और उसके आसपास कौन-कौन से जानवर हैं? डालियों पर कौन-कौन से जानवर हैं? पत्तों पर कौन-कौन से जानवर हैं? तने पर कौन-कौन से जानवर हैं? जमीन पर कौन-कौन से जानवर हैं? पेड़ के आसपास कौन-कौन से जानवर हैं? अब इन जानवरों को एक क्रम में लिखो, छोटे से बड़े तक इसी के साथ साथ कक्षा 3 की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का पहला पाठ यहां समाप्थ हुआ निर्मान एवं प्रस्तोती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत